हाय फ्रेंड्स, सबको नमस्कार। आज सात फरवरी है। आज का कुछ Ola Electric Scooter का कुछ अपडेट्स है। मेरा लोकेशन है अभी अलीगढ़ में। ठंडी बहुत है यहाँ पर, आठ डिग्री टेम्परेचर चल रहा है सुबह का। चलिए कुछ Ola Electric Scooter का अपडेट्स आप लोग से शेयर करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले Ola Electric Scooter के ऊपर दिल्ली से एक आदमी ने केस किया हुआ है, ये रॉन्ग प्रॉमिस किया करके। अभी देखते हैं क्या होता है, अपडेट देगा तो मैं आपको अपडेट करूँगा क्या हुआ करके। ये कंज्यूमर केस कोर्ट में केस किया हुआ Ola Scooter के खिलाफ। ये इस तरह करना अच्छा है नहीं है, आप लोग प्लीज़ थोड़ा कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। चलिए अभी तो डिलीवरी प्रोसेस काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, खास करके बेंगलुरु, हैदराबाद, जयपुर, दिल्ली में डिलीवरी काफ़ी आदमी को दिया हुआ है। मैं एक वोट भी पोल किया था, उसमें काफ़ी मात्रा में वोट्स पोल हुआ है। मैं आपको आगे जाके दिखाऊंगा। इक्कीस जनवरी को जो फाइनल पेमेंट किया हुआ है उसमें कितने आदमी का स्कूटर मिला करके मैं पोल कंडक्ट किया था, उसमें सिक्स सिक्स फोर वोट्स हुआ है तेईस घंटा में। इसमें नाइन परसेंट आदमी को मतलब स्कूटर मिला हुआ है, नाइन्टी वन परसेंट का अभी तक नहीं है। लेकिन एक दो दिन में काफ़ी आदमी को मिलने वाला, खास करके आंध्रा में भी। और कुछ आंध्रा में प्रोसेस भी शुरू किया है, उसके बारे में मैं तो एक्सप्लेन करूँगा। पहले आंध्रा में क्या होता था, आरटीओ ऑफिस जाके स्कूटर का साथ फ़ोटो लेना पड़ता था। अभी आपको आधार वेरिफिकेशन का ओटीपी आने के बाद में आपको डायरेक्ट स्कूटर घर पर आके एलआर का टीआर का साथ में आपको दे देगा। टीआर में भी चला सकते हैं आंध्रा में। फिर बाकी स्टेट में क्या प्रोसीजर है थोड़ा कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बता दीजिए। टीआर आने के बाद में जो गाड़ी आपको घर पर आके देगा उसी टाइम आपका फिजिकली जो साइन लेना था और जो फ़ोटो खींच के लेके जाएगा, आपको आरटीओ ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद लगभग आपको टाइम लगेगा, आ, ये एक महीने के अंदर, थर्टी डेज़ के अंदर आपको लगभग आपका परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। काफ़ी आदमी फैंसी नंबर के लिए पूछ रहा है। फैंसी नंबर का जब आपका ब्रांड चैम्पियन कॉल करेगा उस टाइम आप फैंसी नंबर मांग सकते हैं। फ़िलहाल रेट है तीन हज़ार से लेके साढ़े तीन हज़ार उसका रेट करके बता रहा है। मेरा सब्सक्राइबर ने ब्रांड चैम्पियन से बात किया था, उसने ने इस तरह बताया, जो भी फैंसी नंबर चाहिए आप बता दीजिए, उसका एक्स्ट्रा चार्ज होगा, आपको ऑनलाइन में पे करना पड़ेगा करके बताया। यदि आप लोग को स्टेट में इस तरह कोई डिलीवरी फैंसी नंबर लेना चाहता है तो आप प्लीज़ ब्रांड चैम्पियन का कांटेक्ट करिए, वो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में आपका जो फैंसी नंबर था वो आपको मिल जाएगा। एक अपडेट है। उसके बाद में अब दिल्ली में Ola Scooter का सब्सिडी नहीं मिलेगा। एक्चुअली दिल्ली गवर्नमेंट क्या किया, जब ईवी पॉलिसी खाली पांच कंपनी ने अप्लाई किया था, उस टाइम ओला ने दिल्ली गवर्नमेंट से अप्रोच नहीं हुआ। इनके चलते बाकी पांच कंपनी को जो ओला का स्टेट सब्सिडी मिलने वाला तो मिलेगा। अभी ओला का छोटा सा गलती के चलते अभी Ola Electric Scooter का दिल्ली में सब्सिडी नहीं मिल रहा है, आपको पूरा पैसा पे करना पड़ रहा है। ये पहले से ओला सोच के कदम लेना था, अभी जो स्टेट का दे रहा हो तो ये तो पब्लिक के लिए नुकसान हुआ है। उसके बाद अभी एक एक सिटी में हज़ार पाँच सौ का स्कूटर्स ऑलमोस्ट शिफ्टिंग हो गया है। अभी प्रोसीजर रहेगा आपका वाहन ओटीपी, उसके बाद में आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस रहेगा। ये जिन्होंने पहले जो 500 का पेमेंट करके वेट कर रहा है उनके लिए फर्स्ट प्रायोरिटी है। काफ़ी आदमी बोल रहे हैं मेरा घर मतलब 30 किलोमीटर 100 किलोमीटर आसपास में फैक्ट्री है, फिर भी मेरे को नहीं मिल रहे। वैसा नहीं देते, ये ऑल ओवर इंडिया को सप्लाई करना है। खाली आप बगल में करके आपको शिफ्टिंग कर देगा, डिलीवरी देगा, तो जो दूर वाला के लिए क्या होगा। इसीलिए आप लोग थोड़ा वेट करिए, सबको मिल जाएगा, लगभग फरवरी एंड तक सबको मिल जाएगा। चलिए अभी तक यही छोटा सा अपडेट है।